ओम नमः शिवाय। जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे चैत्र मास के शुक्ल पक्ष के प्रदोष व्रत के बारे में। दोस्तों, प्रदोष व्रत हम त्रयोदशी की तिथि में रखते हैं, तो यह जानना हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि त्रयोदशी की तिथि कब प्रारंभ होकर कब समाप्त होगी। त्रयोदशी की तिथि में प्रदोष काल, जो प्रदोष व्रत में बहुत ज्यादा महत्व रखता है, पूजन का समय, प्रदोष काल आज का क्या होगा, जो पूजा विधि होती है प्रदोष व्रत की वो क्या होगी, और आज वार विशेष के मुताबिक कौन सा प्रदोष व्रत है और इसकी महत्ता क्या होती है, किन लोगों को इस प्रदोष व्रत को धारण करना चाहिए। संपूर्णता से इस वार विशेष की पूजा विधि मैं आपके साथ शेयर करूंगी और प्रदोष व्रत पर किए जाने वाले कुछ ऐसे उपाय जो हमारे जिंदगी के हर कष्ट को हर लेते हैं, हर दुख का अंत कर देते हैं। तो दोस्तों, ये सभी जानकारियां इस एक वीडियो में आपको प्राप्त होने जा रही है। आगे दूसरे वीडियो में मैं आपके साथ रवि प्रदोष व्रत की कथा भी शेयर करूंगी, तो आप उस वीडियो को भी जरूर श्रवण कीजिएगा। तो दोस्तों, चैत्र मास का जो प्रदोष व्रत है, देखिए किसी भी मास में दो प्रदोष व्रत पड़ते हैं, एक पड़ता है कृष्ण पक्ष में और दूसरा पड़ता है शुक्ल पक्ष में। प्रदोष व्रत जो भी व्यक्ति विधि विधान से और अपने तन मन धन से करता है उसे 100 गाय दान के बराबर का फल मिलता है। एक प्रदोष व्रत करने से सभी दुख दूर हो जाते हैं। आज के दिन देवों के देव महादेव की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में हर प्रकार की खुशियां आती है। तो आज प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव और माता पार्वती के साथ भगवान गणपति का पूजन भी हमें विशेष करना चाहिए। तो सभी जानकारियां जो चैत्र मास के शुक्ल पक्ष का प्रदोष व्रत है, अप्रैल मास का प्रदोष व्रत है, उसके बारे में इस वीडियो में आपको प्राप्त हो जाएगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिए। सबसे पहले जान लेते हैं कि चैत्र मास का प्रदोष व्रत जो शुक्ल पक्ष का है वो हमें किस दिन धारण करना है, तिथि कब से कब तक लग रही है। तो देखिए, शुक्ल पक्ष की जो त्रयोदशी की तिथि है उसकी शुरुआत 20 अप्रैल को रात में दस बजकर इकतालीस मिनट पर होगी, जो कि समाप्त होगी 22 अप्रैल को रात में एक बजकर ग्यारह मिनट पर। तो उदया तिथि में 21 अप्रैल को हमें प्रदोष व्रत मिल रहा है। अब जैसा कि मैंने बताया कि जिस भी वार को प्रदोष व्रत पड़ता है उस वार विशेष के हम नाम से जानते हैं। तो इस बार का जो चैत्र मास का शुक्ल पक्ष का प्रदोष है दोस्तों, ये रवि प्रदोष व्रत कहलाएगा। अब रवि प्रदोष व्रत की पूजा विधि मैं आगे बताऊं उससे पहले जो पूजन का शुभ मुहूर्त है आप वो भी यहीं पर जान लीजिए। तो प्रदोष काल में हम पूजन करते हैं। प्रदोष काल का समय सूर्यास्त से 45 मिनट पहले से 45 मिनट बाद तक का होता है। लगभग 2 घंटे की ये समय अवधि होती है। हर त्रयोदशी की तिथि में आपको इसी समय महादेव का पूजन विशेष उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए करना चाहिए। तो जो प्रदोष काल है आज का वो है शाम के छह बजकर इक्यावन मिनट से शुरू होकर रात के नौ बजकर दो मिनट तक। तो दो घंटे बारह मिनट की, जैसा मैंने बताया कि लगभग दो सवा दो घंटे की आपको समय अवधि मिल जाती है एग्जैक्टली प्रदोष काल की आपके शहर में, तो आप इसी समय पूजन करेंगे। अब हर शहर विशेष के मुताबिक देखिए दो चार मिनट का डिफरेंस हो जाता है। ये जो मैं समय आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये दिल्ली एनसीआर का समय है, तो आप लगभग इसी समय में पूजन कर सकते हैं। अब दोस्तों ये रविवार का प्रदोष व्रत है, तो रवि प्रदोष व्रत के दिन हमें आज के दिन सूर्य नारायण की पूजा विशेष करनी चाहिए। आज रवि प्रदोष का व्रत करने से समस्त प्रकार के जो हमारे जीवन में रोग दुख हैं, बीमारियां हैं, उससे मुक्ति मिल जाती है। तो पूजा विधि में आगे मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि हमें रवि प्रदोष व्रत के दिन खास भगवान शिव के पूजन के साथ साथ और क्या ऐसे कर्म हैं जो जरूर करने चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आज के दिन सुबह हम नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प लेंगे। सूर्य प्रदोष व्रत के दिन यानी रवि प्रदोष व्रत के दिन सूर्य उदय से पहले उठ करके हमें गंगा जल से अगर हो सके तो शुद्ध जल में गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए। भाव ऐसा करना चाहिए कि आप गंगा स्नान कर रहे हैं और इसके बाद सर्वप्रथम आपको सूर्य नारायण को एक तांबे के लोटे में कुमकुम, थोड़ा सा शक्कर और लाल फूल और जल अर्पित करना चाहिए। ये सभी चीजें आप डाल लें और उसके बाद में जो वो जल बच जाता है ना, ये उपाय स्वरूप यहीं पे बता दूं, उसका अपने माथे पर एक तिलक स्वरूप उस जल से ही लगा लें। अब दोस्तों आज अब विशेष पूजा सूर्य नारायण के बाद करनी है भगवान शिव की। तो देखिए प्रदोष के व्रत में दोनों समय पूजन का विधान होता है, तो आप सुबह भी पूजा करेंगे, सुबह अभिषेक करेंगे, आप जो भोग अर्पित करना चाहते हैं, जो भी सीजन के फल है। देखिए प्रदोष के व्रत में हम फलाहार व्रत रख सकते हैं या एक समय हम अन्न का भोजन भी कर सकते हैं। सुबह की पूजा में आप चाहें तो फलाहार ही भगवान को फलों का भोग ही जो भी सीजन के हैं आप अर्पित कर सकते हैं। शाम की पूजा में जो आप विशेष बनाना चाहते हैं भोग स्वरूप, जिस बाद में आप स्वयं भी ग्रहण कर सकते हैं अन्न का, वो भी आप बना करके अर्पित करेंगे। अब भगवान शिव की पूजा में हम सभी जानते हैं कि जलाभिषेक का, पंचामृत से अभिषेक का बहुत महत्व है, तो आप पंचामृत बना लें या जल से या किसी भी तीर्थ स्थान के जल से अभिषेक करें। इसके बाद सफेद चंदन, कुमकुम, ये चीजें जो हैं बहुत जरूरी हैं। आंकड़े के फूल, बिल्व पत्र, शमी के फूल, आज की पूजा में हम भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए जो भी चीजें हम एकत्रित कर सके हमें जरूर करना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों आज की पूजा माँ की विशेष पूजा होगी, तो माँ के लिए लाल गुड़हल का फूल रख लें, गणपति के लिए दूर्वा जरूर रख लें। देखिए भगवान शिव पूरे परिवार में जब हम पूजन करते हैं ना तो हरी चीजों का बहुत महत्व हो जाता है। जैसे कि भगवान शिव को हम बिल्व पत्र अर्पित करते हैं, शमी के पत्र बहुत प्रिय हैं, भगवान शिव को अर्पित करते हैं। कई उपायों में मैंने आपको बताया है, तो जरूर कीजिए। अक्षत आज के दिन भगवान को आपको जरूर गीले करके अर्पित करनी चाहिए। सभी उपाय स्वरूप भी हैं और ये सभी पूजन सामग्री हैं जो आपको अर्पित करना चाहिए। आप चाहें तो आज कोई भी सफेद मिठाई भगवान को अर्पित कर सकते हैं सुबह और शाम दोनों के पूजन में। सुबह में सीजन का फल या अन्न से बने हुए भोग शाम में आप ये भी अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद माता के लिए श्रृंगार की कोई भी वस्तु आप रख सकते हैं, ज्यादा भी रख सकते हैं। और दो वस्तु जैसे कि आपने बिंदी और सिंदूर ही रख लिया तो आपको रखना चाहिए, ये हर प्रदोष व्रत में आपको करना चाहिए। इसके बाद एक शुद्ध घी का दीपक लगा लें। आरती के लिए कपूर जरूर रखें, क्योंकि हम भोलेनाथ की आरती अगर कपूर से करते हैं तो वो हम पर बहुत प्रसन्न होते हैं। तो इस प्रकार से विधि विधान से आपको पूजन करना है। पूजन के बाद में आपको रवि प्रदोष व्रत की कथा आज के दिन जरूर पढ़नी है या सुननी है। कथा भी आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल vrat tyohar kathayen पर प्राप्त हो जाएंगी, तो आप कथा सुबह सुबह ही मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी रवि प्रदोष व्रत के दिन, तो आप सुन सकते हैं यहीं से पूजन के समय में। इसके बाद में दोस्तों आज भगवान का ज्यादा से ज्यादा जो पंचाक्षरी मंत्र है ना, ओम नमः शिवाय, इसका आप जप करते रहे, पूजन के समय करें, पूजन के बाद करें, शिव चालीसा का पाठ करें, जैसी भी आपकी इच्छा है, किसी भी एक मंत्र को लेकर आपको पूरे दिन भगवान की जप में रहना चाहिए। अब रवि प्रदोष व्रत के दिन कुछ ऐसे खास उपाय हैं जो आपको जरूर करने चाहिए। जैसा कि मैंने बताया कि आज भगवान सूर्य को आपको अर्घ जरूर देना चाहिए। आज भगवान को अगर भगवान के सम्मुख बैठकर सूर्य नारायण के मंत्रों का जप कर सके, ओम सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः, ये भी बहुत अच्छा है। आप भगवान सूर्य के निमित्त शुद्ध तांबे के दिए में गाय का घी भर करके कलाबे की बातें डाल करके एक प्रज्वलित करें, उनके नाम से रखें पूर्व दिशा की ओर मुख करके, इससे भी धन संपत्ति का आपको वरदान मिलता है। आप चाहें तो सूर्य स्रोत का 3 बारी पाठ कर लें, इससे घर में धन संपदा हमेशा भरी रहती है, ऐसे व्यक्तियों के स्वास्थ्य हमेशा उत्तम रहता है। आज के दिन रवि प्रदोष व्रत के दिन किसी भी प्रदोष व्रत में नहीं करना चाहिए, भूल कर भी आपको किसी भी प्रकार का नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। आज के दिन घर में मीठा भोजन बनाएं और नेत्रहीन लोगों को अवश्य खिलाएं। ऐसा करने से भगवान सूर्य नारायण, भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं और आपके जो भी जीवन में कष्ट है उन कष्टों को हर लेते हैं। तो ये ऐसे 5 सरल उपाय हैं जो आपको जरूर करना चाहिए। आज के दिन आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करें। आज के दिन अपने पिता और उनसे बड़े उम्र जो बुजुर्ग हैं घर के, उन व्यक्तियों के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद जरूर लें। इससे सूर्य जो आपकी कुंडली में है वो मजबूत होते हैं और अगर सूर्य मजबूत हैं तो जीवन में किसी भी प्रकार की आपको कमी कभी नहीं होगी। तो इस प्रकार से इस रवि प्रदोष व्रत के दिन अपनी इच्छा विशेष से, अपनी किसी भी कामना से आप भगवान शिव का पूजन जरूर करें। उम्मीद करती हूँ ये जो सभी जानकारियां मैंने आपके साथ शेयर की है इस एक वीडियो में आपके लिए उपयोगी होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, ऐसी जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ पर आपको हर व्रत त्योहारों और उनसे जुड़े हुए उपाय, पूजा विधि, सभी व्रत त्योहारों की कथाएं प्राप्त होती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी, हर हर महादेव।